नमस्कार दोस्तों, संडे स्पेशल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो आपको क्या-क्या चीज़ उसके अंदर देखनी चाहिए और क्या-क्या उसके अंदर मिल सकती है। ये डिटेल्स मुझे मिली है टाइम्स ऑफ INDIA की वेबसाइट पे। फिर भी मैं इसमें दो तीन चीज़ और ऐड करने वाला हूँ, तो इन्होंने टेन टिप्स दी है, मैं उसके साथ में और भी अपनी तरह से ऐड करने वाला हूँ जो आज के ज़माने से है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यदि आप फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो आपके फ़ोन में क्या-क्या देखना चाहिए, क्या-क्या नहीं देखना चाहिए, मैं यूज़र्स पर्सपेक्टिव्स के हिसाब से बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो बिल्ड क्वालिटी है। अगर आप फ़ोन लेने की सोच रहे हैं, आप ड्रॉपिंग ज़्यादा है या फिर वो है, तो कुछ फ़ोन्स आते हैं जो ग्लास फिनिशेस होते हैं, कुछ फ़ोन्स आते हैं जो मेटल और प्लास्टिक के होते हैं। तो आजकल मेटल का ट्रेंड चल रहा है, तो अगर आप ड्रॉपेज है या फिर इंसिडेंटली ड्रॉप हो जाता है तो आप मेटल के फ्रेम्स बॉडी लीजिए, ताकि वो दो से तीन फीट के भी जो ड्रॉपेज है उसको सस्टेन कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो आप metal body वाला फ़ोन लीजिए। डिपेंड्स करता है, और प्राइस रेंज में भी आते हैं और भी सारी चीज़ें हैं। दूसरी होती है डिस्प्ले। यदि आप पिक्चर्स वगैरह फ़ोटोज़ लेना चाहते हैं या एंटरटेनमेंट वाले लोग हैं जो कि मूवीज़ वगैरह बहुत ज़्यादा देखते हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं, फ़ोन जो है फुल एच डी रिजोल्यूशंस में आते हैं, वो ले सकते हैं आप। और screen साइज़ साढ़े पाँच से छः लीजिए अगर आपको मूवीज़ ही ज़्यादा देखनी है या फिर आप वीविंग ज़्यादा करते हैं, ज़्यादा चीज़ें, या फिर आप नॉर्मल ब्राउजिंग करते हैं, नॉर्मल से यूज़ करते हैं, तो पाँच से साढ़े पाँच इंच का भी डिस्प्ले काफ़ी सफिशिएंट रहेगा। और फुल एच डी की डिस्प्ले लीजिएगा ताकि एक बढ़िया क्रिस्प डिस्प्ले मिले हमेशा के लिए। अगली बात है प्रोसेसर की। प्रोसेसर जो है आपके मोबाइल में, यदि आप गेम्स खेलते हैं, हैवी एंड्स गेम्स खेलते हैं और बहुत सारे मल्टीपल टास्क करते हैं, बैकग्राउंड में चलते रहते हैं, फलाना धमाका, बहुत सारी चीज़ें, तो आप इस मीडिया टेक के प्रोसेसर को ना लीजिएगा। मीडिया टेक के लो प्रोसेसर आते हैं, मैं उसके बारे में बताऊंगा। तो आप स्नैपड्रैगन के जो प्रोसेसर होते हैं सिक्स फिफ्टी टू या छः सौ पच्चीस, उसके ऊपर वाली लीजिए, आठ सौ इक्कीस। हालांकि प्राइस आप जैसे प्रोसेसर की नंबर देख बढ़ेंगे वैसे वैसे प्राइस बढ़ेगा, तो डिपेंड करता है, आप ले सकते हैं उसके हिसाब से। छः सौ पच्चीस का एम आई वगैरह में आते हैं, जो नोट फोर में लगाया है, वो काफ़ी अच्छे प्रोसेसर्स है, पावर भी ज़्यादा कम, कम कंज्यूम करके पावर ज़्यादा देते हैं, battery लाइफ बढ़ाते हैं। और नॉर्मल यूज़र जो सिर्फ फेसबुक व्हाट्सएप ही चलाना चाहते हैं, वो आप नॉर्मल सा प्रोसेसर भी ले सकते हैं, मीडिया टेक के भी प्रोसेसर चल जाएंगे उसके ऊपर। कैमरे की बात करते हैं। camera बहुत ही आजकल फोकस में है। देखा गया है कि ओप्पो वीवो ज़्यादा कैमरा के ऊपर ही फोकस करे, डुअल मेगापिक्सल डुअल कैमरेज के भी सेटअप्स आने चालू हो गए हैं। तो यदि आप थो, थोड़ा कैमरे पे फोकस रखते हैं तो आप देखिए कि एक कैमरे में मेगापिक्सल को मत देखिए। क्या होता है कभी-कभी मेगापिक्सल्स जो होते हैं इसके ज़्यादा तो रहते हैं, सोलह मेगापिक्सल बना दिया लेकिन उसकी क्वालिटी आठ मेगापिक्सल के भी कंपेयर नहीं कर पाएगी, तो उसको ध्यान दीजिएगा। तो मेगापिक्सल हो, अभी सैमसंग के बड़े-बड़े मोबाइल भी देखेंगे आप बारह मेगापिक्सल्स के, एप्पल के मोबाइल पे देखेंगे बारह, लेकिन उनकी क्लैरिटी काफ़ी अच्छी होती है। तो उसमें आप तीन चार चीज़ देखिए, ऑटो फोकस देखिए, आईएसओ लेवल देखिए, पिक्सल्स के साइज़ देखिए, और उसके अंदर और स्टेबल इमेज स्टेबलाइजेशंस वगैरह होते हैं, हैंड इमेज स्टेबलाइजेशंस होते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके अंदर अपाचर होता है, 2.0 के अंदर ही लीजिए, 2.0 तक तो आपको एक फास्ट और अच्छे कैमरे मिलने वाले हैं। यदि आप नॉर्मल camera चाहते हो तो आप कोई भी camera ले सकते हैं जो आठ मेगापिक्सल बारह मेगापिक्सल के हो, तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। मेगापिक्सल बढ़ती है तो सिर्फ इमेज की डिटेल्स बढ़ जाती है, क्वालिटी बढ़ जाती है, डिटेल्स नहीं कह सकते, इमेज की क्रिस्पनेस बढ़ जाती है, उसके अंदर ज़्यादा पिक्सल्स कैप्चर होते हैं, तो वो सारी चीज़ें ध्यान देनी चाहिए। अगली बात करते हैं battery की। battery आजकल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, लोग मोबाइल्स में मोस्टली बिजी रहते हैं, पूरा दिनचर्या उनका निकलता है। तो जो battery है काफ़ी देखी गई है कि अगर आप हैवी यूज़र्स हैं, जैसे कि आप गेम्स खेल रहे हैं या बहुत सारे मूवीज़ देखते हैं या screen आपकी हमेशा ऑन रहती है, तो आपको कम से कम साढ़े तीन हज़ार से के ऊपर वाली battery, तीन हज़ार पाँच सौ एम एच के ऊपर की battery चाहिए। आजकल ट्रेंड देखा गया एम आई के मोबाइल्स में या फिर दूसरे मोबाइल्स में भी देखा गया चार हज़ार एम एच का लिनो वगैरह भी ट्रेंड चालू कर दिया, तो आपको चार हज़ार एम एच साढ़े तीन हज़ार के ऊपर की battery पे जाना चाहिए, तो उसको ध्यान देना चाहिए। अगर आप नॉर्मल यूज़र्स हैं, मिनिमम यूज़ करते हैं, नॉर्मल सा फंक्शन करते हैं दिन में, बस दो चार फ़ोन्स आते जाते हैं, तो आप जो है थ्री थाउजेंड एम एच तक की battery या दो ढाई हज़ार तक की एम एच की battery लीजिए। लेकिन मेरा हमेशा रिकमेंड रहेगा कि साढ़े तीन हज़ार के एम एच की battery लेंगे उसके ऊपर तो वो अच्छा रहेगा, लेकिन फ़ोन थोड़ा सा बल्कि हो जाता है, उसका ध्यान दीजिएगा, तो वो सारी मैटर्स भी करते हैं battery में। और battery में एक चीज़ और है कि battery क्विक चार्जिंग सपोर्ट आता है आजकल, तो वो भी देखिए, जैसे आपको बहुत सारे मोबाइल से मिल जाएगा, जैसे कि अभी Panasonic Eluga Ray Max जो बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे और ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आपको देख सकते हो उसके वीडियोस और लिंक भी है, फ्लिपकार्ट पे मिलता है। वो देखो fast charging के साथ में आता है, मोटो के मोबाइल से आते हैं fast charging के साथ में, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट है कि battery आपकी विद इन आवर्स आपकी तीन हज़ार चार हज़ार एम एच battery चार्ज होती है, तो वो भी देखिए क्विक चार्ज के सपोर्ट के साथ में आता है। यूज़र इंटरफेस बहुत डिपेंड करता है, अभी marshmallow ख़त्म हुआ है, nougat के अपडेट्स आने चालू हो गए हैं, तो हर एक यूज़र इंटरफेस जो होता है, ओएस जो होता है उसका, वो डिपेंड करता है। आजकल जितने हाई ओएस लेंगे उतनी आपकी ड्यूरेबिलिटी आगे बढ़ जाती है कि जैसे अभी आप marshmallow लिए तो अगले एक दो साल में वो भी ख़त्म हो जाएगा, उसके ऊपर कुछ ना कुछ आ जाएगा। तो लेटेस्ट फ़ोन लीजिए। और यूज़र इंटरफेस जो आता है, जैसे एम आई यू आई का जो कस्टम ओएस के ऊपर रहता है, जैसे मोटो के मोबाइल्स लेंगे तो आपको कस्टम ओएस मिलेगा, उसमें ज़्यादा बोल्ड ब्लॉटवेयर्स यानी एक्स्ट्रा ऐप्स नहीं रहते, तो वो सारी चीज़ें मोबाइल्स को लाइट रखती हैं, ज़्यादा हैवी यूजेस नहीं होते उसकी वजह से, और जो काम की चीज़ें वही रहती हैं। लेकिन यूज़र इंटरफेस ज़्यादा मोबाइल को सरल और फीचर्स बनाने के लिए user interface M I U I जैसे हर एक तरह के बहुत सारे अलग अलग आते हैं, हर एक मोबाइल में ई एम यू आई आते हैं, वो फन टच ओ एस आ गए, कलर ओ एस आ गए, ओप्पो में, इस तरह के ओ एस ऊपर के स्किन रहती है, ओ एस नहीं रहती, इस ओ एस के ऊपर स्किन रहती है, तो वो भी आप देख सकते हैं, अलग अलग फीचर साथ में आते हैं। जैसे यूज़ करना चाहे आप, आप यूज़ कर के देख लीजिए लेने के पहले कहीं पे भी दुकान वगैरह पे या ऑनलाइन में देख लीजिए उसके रिव्यूज़।
अगली बात करते हैं स्टोरेज। स्टोरेज आज के दिन में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। एक चीज़ और इसमें बताना चाहूँगा, स्टोरेज में हाइब्रिड सिम का कॉन्सेप्ट आ गया, जिसमें कि आप दो सिम लगाइए या फिर दो, एक सिम एक एसडी कार्ड लगा सकते हैं। तो वो एक कॉन्सेप्ट थोड़ा मुझे हाइब्रिड वाला बेकार लगता है। दो सिम के साथ में एक एसडी कार्ड लग जाए INDIA में तो सबसे बेस्ट होता है। तो आप देखिए कि आपकी इंटरनल मेमोरी ज़्यादा हो, अगर आपकी इंटरनल मेमोरी 16 है तो आज के दिन में सस्टेन करना बहुत ही मुश्किल होगा। डिपेंड करता है यूज़र टू यूज़र। एक नॉर्मल यूज़र को मेरे हिसाब से आज के दिन में बत्तीस जी बी की इनबिल्ट मेमोरी लेनी चाहिए और एक्सपांडेबल मिल जाए तो और बढ़िया है। तो आप पैनासोनिक के मोबाइल्स देखेंगे, ओप्पो और इसमें ओप्पो, वीवो और भी मोबाइल्स है, जियोनी वगैरह, इसमें देखेंगे तो आपको दो सिम के साथ में एक एसडी कार्ड भी लगाने आते हैं। तो आप अगर स्टोरेज से भी हैं तो वो ले सकते हैं आप मोबाइल्स। तो वो सारी चीज़ें हैं, स्टोरेज में ध्यान दीजिएगा, बत्तीस मिनिमम लीजिएगा। और रैम वगैरह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। रैम आपको आज के दिन में कम से कम तीन जी बी रैम लेनी चाहिए, क्योंकि ओ एस वगैरह अपडेट सिक्योरिटीज आते रहते हैं तो मल्टीपल यूजेस के लिए। लेकिन दो जी बी की एक नॉर्मल यूज़र लगा सक चला सकता है, लेकिन रिकमेंड करूँगा कि तीन जी बी रैम के साथ में चलिए। सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके फ़ोन में, आपकी पर्सनल डिटेल्स रहती हैं, फैमिलीज़ के फ़ोटोज़ या आपके कुछ भी बहुत सारी डिटेल्स हैं जो कि आपके नहीं चाहते कि किसी के हाथ में लग जाए। तो सिक्योरिटी फीचर जैसे फिंगरप्रिंट स्कैनर आ गया है, आप देख सकते हैं आगे पीछे रहता है, या फिर आयरिस स्कैनर आ गया है, आयरिस और वो सारी स्कैनर्स जो है काफ़ी कॉस्टली डिवाइस पे हैं। तो फिंगरप्रिंट सेंसर आप देख सकते हैं आपको तीन हज़ार चार हज़ार के मोबाइल से भी रेयरली मिलना चालू हो जाते हैं। तो एक स्टैंडर्ड में आएंगे तो सात एक हज़ार से मोबाइल चालू होते हैं, उसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएंगे। जैसे एम आई के डिवाइस में आएंगे आप तो छः सात हज़ार रुपये से मिलना चालू हो जाएंगे। तो वो एक ध्यान दीजिएगा सिक्योरिटी के फीचर्स के हिसाब से। आ, अगली बात करते हैं ऑडियो स्पीकर्स की। आ, जो आपके आप गाना वगैरह सुनना चाहते हैं या मूवीज़ देखते हैं तो आप देखिए कि स्पीकर्स आपके आगे की तरफ फ्रंट screen पे हो, ताकि वो प्रॉब्लम ना है आए, उसकी क्वालिटी अच्छी हो। जैसे डॉल्बी एटमोस वगैरह आते हैं आपके लिनोवो के मोबाइल्स में, तो लिनोवो के मोबाइल्स आप देख सकते हैं वहाँ पे उसे क्वालिटी साउंड्स वगैरह अच्छी है, या फिर वीवो के म्यूज़िक फ़ोन जो बोलते हैं आप उसको भी ले सकते हैं, वो सारी चीज़ें हैं। और अगली बात आते हैं हेडफोन जैक या चार्जिंग पोर्ट के बारे में। आपने देखा होगा हेडफोन जैक 3.5 जो होता है वो आजकल निकलना चालू हो गया है, लोग कंपनी निकाल रही है, उसके बदले type USB type C port में ही charging as well as music का, जैसे आपने लाई इको का देखा होगा, C D L S continuous digital lossless audio C D L A जो भी टेक्नोलॉजी लॉन्च की है, हालांकि वो फ्लॉप हो गई, इतनी सक्सेस नहीं है क्योंकि लोगों के पास एक अलग से ईयरफोन लेना पड़ता है, तो वो ध्यान दीजिए। हालांकि U S B type C अब मार्केट में चलना चालू हो गया है, तो अगर आप आने वाले दिनों में U S B type C port वाले मोबाइल लेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। लेकिन आप देख सकते हैं दुकान में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल है। इसके साथ में बहुत सारी चीज़ें हैं, इसमें कुछ पॉइंट छूट गया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि और भी क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती है आपको मोबाइल खरीदते समय। ये मुझे ऐसा लगा ये सारी चीज़ें बतानी चाहिए तो वो मैंने बता दी। इसमें चार्जिंग का, fast charging का नहीं दिया, वो भी एक चीज़ होती है। चलिए, और भी आपके पास कुछ क्यूरीज हो तो डालिए इस मोबाइल में और क्या-क्या होना चाहिए मोबाइल खरीदते समय, आप क्या-क्या चीज़ें देखते हैं उसके लिए। चलिए Bhaiyaji Technical देखते रहिए, आपका दिन शुभ हो।